Assalamu-alaikum. In today's lecture we are going to discuss about covalent bond. The bond formed between atoms by sharing of electrons is called covalent bond. Covalent bond क्या होता है? ऐसा बॉन्ड जो कि इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग की वजह से बने उसे हम क्या कहेंगे? Covalent bond. Periodic table में ग्रुप 13 से लेके ग्रुप 17 तक जितने भी एलिमेंट्स हैं ये जब भी रिएक्शन करते हैं तो क्या बनाते हैं? Covalent bond. और covalent bond बनता किससे है? बाय शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से बनता है। अब हम डिस्कस करते हैं एक एग्जाम्पल covalent bond की। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक एटम है हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन के एटम में क्या होता है? एक इलेक्ट्रॉन। अब हाइड्रोजन क्या है? अनस्टेबल है क्योंकि इसके वैलेंस शेल में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है। इसको क्या ज़रूरत है? एक और इलेक्ट्रॉन की, क्योंकि हाइड्रोजन के वैलेंस शेल में दो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा? स्टेबल। और दूसरा एटम कौन सा है हमारे पास? क्लोरीन। अब क्लोरीन के वैलेंस शेल में कितने हैं? 7 इलेक्ट्रॉन्स। इसको भी क्या है ज़रूरत? एक इलेक्ट्रॉन की। अब इन दोनों एटम्स को किसकी ज़रूरत है? सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की। अब यहाँ पर कोई भी अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट नहीं कर सकता क्योंकि क्लोरीन क्या है? इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, ये कभी भी इलेक्ट्रॉन डोनेट नहीं करता। अब बॉन्ड कैसे बनेगा? इन दोनों एटम्स की एक ही सिचुएशन है, क्या है कि दोनों को एक एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है। अब इनके पास यही हल है कि ये दोनों एटम अपने अपने एक इलेक्ट्रॉन जो है शेयर कर लें तो क्या होगा, ये दोनों एटम क्या हो जाएंगे? स्टेबल हो जाएंगे। लेकिन बॉन्ड किस तरह बनेगा? जब ये दोनों एटम्स एक दूसरे के करीब आएंगे तभी ये पॉसिबल होगा कि ये दोनों अपने इलेक्ट्रॉन्स शेयर कर सकें। हम देख सकते हैं कि हाइड्रोजन का न्यूक्लियस है, इसके ऊपर क्या चार्ज है? पॉजिटिव, क्योंकि इसमें क्या होते हैं? प्रोटॉन। और क्लोरीन का जो न्यूक्लियस है इस पर भी चार्ज क्या है? पॉजिटिव। और हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रॉन है इस पर क्या चार्ज है? नेगेटिव। और क्लोरीन के भी वैलेंस सेल के जो इलेक्ट्रॉन हैं इन पे क्या चार्ज है? नेगेटिव। अब यहाँ क्या होगा, हाइड्रोजन का जो पॉजिटिव है न्यूक्लियस में ये अट्रैक्ट किसको करेगा? क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन को, क्योंकि उस पर क्या चार्ज है? नेगेटिव। हाइड्रोजन का प्रोटॉन अट्रैक्ट करेगा क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन को, क्योंकि पॉजिटिव अट्रैक्ट करता है नेगेटिव को। और क्लोरीन क्या है? क्लोरीन का न्यूक्लियस है पॉजिटिव, ये अट्रैक्ट किसको करेगा? हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को। इस तरह क्या होगा, हमारे पास टू फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन आ गई। और क्या होगा यहाँ पर, हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रॉन है ये रिपेल किसको करेगा? क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन को, क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन्स हैं, इन दोनों पे क्या चार्ज है? नेगेटिव। इसी तरह हाइड्रोजन का जो न्यूक्लियस है वो रिपेल करेगा क्लोरीन के न्यूक्लियस को, क्योंकि दोनों न्यूक्लियस पर क्या चार्ज है? पॉजिटिव। तो क्या हो गई यहाँ पर, टू फोर्सेस ऑफ रिपल्जन आ गई। अब क्या है, फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन और फोर्सेस ऑफ रिपल्जन दोनों क्या है यहाँ पर, दो दो। बॉन्ड कब बनेगा? जब फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन डोमिनेट हो जाएंगी तो क्या होगा, इन दोनों एटम्स के दरमियान जो डिस्टेंस है वो कम हो जाएगा और covalent bond बन जाएगा और हमारे पास रिजल्ट में बनेगा HCl।
अब हम डिस्कस करते हैं टाइप्स ऑफ covalent bond. सबसे पहली टाइप क्या है? Single covalent bond. Single covalent bond क्या होता है कि bonded atoms share only one electron, यानी कि जब बॉन्डेड एटम्स जो है वो सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे उस covalent bond को हम कहेंगे single covalent bond. For example हमारे पास हाइड्रोजन का एक एटम है, उसके पास क्या है? एक इलेक्ट्रॉन, ये क्या है? अनस्टेबल। इसी तरह हमारे पास हाइड्रोजन का एक और एटम है, इसके भी पास क्या है? एक इलेक्ट्रॉन। ये दोनों हाइड्रोजन के एटम क्या है? अनस्टेबल। तो ये क्या करेंगे, ये हाइड्रोजन के एटम अपने इलेक्ट्रॉन्स डोनेट नहीं कर सकते, तो क्या करेंगे, दोनों अपने इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर लेंगे, शेयर कर लेंगे और क्या बन जाएगा? Hydrogen molecule. Hydrogen molecule बन जाएगा। और यहाँ पर क्या हुआ है, एक सिंगल covalent bond बना है। इस बॉन्ड को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एक सिंगल स्ट्रेट लाइन से। अब हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं इसको? हाइड्रोजन सिंगल स्ट्रेट लाइन लगाएंगे और फिर दूसरा हाइड्रोजन। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये इन दोनों हाइड्रोजन के एटम्स के दरमियान एक covalent bond है। दूसरा तरीका है डॉट एंड क्रॉस का। इसमें क्या होता है कि एक एटम के इलेक्ट्रॉन को क्रॉस से शो करते हैं और दूसरे एटम के इलेक्ट्रॉन को डॉट से शो करते हैं। तो ये किस तरह लिखा जाएगा, हाइड्रोजन के एक एटम को लिखेंगे, then उसके इलेक्ट्रॉन शो करेंगे, यानी कि क्रॉस लगाएंगे क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन है, और फिर एक हाइड्रोजन के एटम लिखेंगे, फिर इसके इलेक्ट्रॉन को किससे शो करेंगे, डॉट से। तो यहाँ पर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये दोनों हाइड्रोजन के एटम के दरमियान एक सिंगल covalent bond है और यहाँ पर क्या बन चुका है, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने क्या लिए हैं, दोनों सेम एटम है, यानी कि दोनों हाइड्रोजन के एटम हैं, तो हम इसको कहेंगे होमो एटम्स। यहाँ पर हमने एग्जाम्पल किसकी डिस्कस की है, होमो एटम्स की। अब हम डिस्कस करते हैं हेट्रो एटम्स को। हेट्रो एटम्स में अगेन वही HCl की एग्जाम्पल है वो जो हमने ऊपर डिस्कस की। हाइड्रोजन के पास क्या है, एक इलेक्ट्रॉन, और क्लोरीन के वैलेंस सेल में है 7 इलेक्ट्रॉन। दोनों क्या है, अनस्टेबल। तो दोनों क्या करेंगे, अपने अपने एक इलेक्ट्रॉन जो है वो शेयर कर लेंगे। इस तरह क्या हो जाएंगे, ये स्टेबल हो जाएंगे और इन दोनों के दरमियान क्या बन जाएगा, एक सिंगल covalent bond. और हम उसको किस तरह रिप्रेजेंट करेंगे, एक सिंगल स्ट्रेट लाइन से। और दूसरा तरीका क्या है कि हम इसके इलेक्ट्रॉन्स को शो कर दें डॉट एंड क्रॉस तरीके से। हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ पर हम क्रॉस से शो कर रहे हैं और क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन्स को हम यहाँ डॉट से शो कर रहे हैं। और ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड बन चुका है और हमारे पास बन गया है एक सिंगल covalent bond. अब हम डिस्कस करते हैं second type, double covalent bond. Double covalent bond क्या होता है, बॉन्डेड एटम्स शेयर 2 इलेक्ट्रॉन्स, यानी कि जितने भी बॉन्डेड एटम्स हैं अपने अपने 2 इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करेंगे। फॉर एग्जांपल क्या है इसकी O2, यानी कि ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल।
Oxygen के मॉलिक्यूल किस तरह बनता है कि ऑक्सीजन का एटम क्या होता है, इसके वैलेंस शेल में होते हैं 6 इलेक्ट्रॉन्स, और वो किस तरह से होते हैं, 2 लोन पेयर होते हैं और 2 अनपेयर्ड होते हैं। अब ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो हैं यही क्या करेंगे, covalent bond बनाने में हमारी हेल्प करेंगे, क्योंकि जो कि लोन पेयर हैं, लोन पेयर में क्या है, इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी एक दूसरे से बॉन्डेड हैं, तो ये covalent bond में हिस्सा नहीं लेंगे। जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं वैलेंस शेल के, वही हमेशा क्या करते हैं, शेयरिंग करते हैं। अब हम देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या है, ऑक्सीजन का एक एटम है, इसके पास क्या है, 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, और दूसरा जो ऑक्सीजन का एटम है इसके पास भी क्या है, 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो ये दोनों एटम क्या करेंगे, ऑक्सीजन के ये दोनों क्या कर लेंगे, अपने इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर लेंगे और क्या बन जाएगा हमारे पास, डबल covalent bond. अब डबल covalent bond को किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे हम, ऑक्सीजन का एक एटम लिखेंगे, then double straight lines लगाएंगे, यानी कि डबल स्ट्रेट लाइन से शो करेंगे डबल covalent bond को, और दूसरा ऑक्सीजन का एटम लगा देंगे। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि इन दोनों ऑक्सीजन के दोनों एटम्स के दरमियान क्या है, डबल covalent bond. और दूसरा तरीका क्या है कि हम इन ऑक्सीजन के एटम्स के इलेक्ट्रॉन को शो कर दें डॉट एंड क्रॉस तरीके से। एक ऑक्सीजन के एटम लिखेंगे, इसके इलेक्ट्रॉन्स को हम डॉट से शो कर रहे हैं, 2 लोन पेयर शो करेंगे और 2 इलेक्ट्रॉन शो करेंगे कि क्या है, अनपेयर्ड। इसी तरह दूसरा ऑक्सीजन का एटम लिखेंगे और इसके इलेक्ट्रॉन्स को हम किससे शो कर रहे हैं, क्रॉस से। 2 इलेक्ट्रॉन्स क्या है, अनपेयर्ड, और 2 क्या है, लोन पेयर। और ये जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं ये क्या बना रहे हैं, दूसरे ऑक्सीजन के एटम के साथ covalent bond. अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि दोनों एटम जो है ऑक्सीजन के ये क्या है, दोनों सेम हैं, यानी कि इसकी एग्जांपल है होमो एटम्स की। अब हम डबल covalent bond की एग्जांपल डिस्कस करते हैं जिसमें दोनों एटम डिफरेंट होंगे। फॉर एग्जांपल CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड में क्या होता है कि कार्बन का एक एटम डबल बॉन्ड बनाता है ऑक्सीजन के 2 एटम्स के साथ, यानी कि ऑक्सीजन के 2 एटम्स होते हैं और कार्बन का एक एटम होता है। अब कार्बन में क्या होता है, कार्बन के वैलेंस सेल में होते हैं 4 इलेक्ट्रॉन। अब कार्बन को स्टेबल होने के लिए क्या चाहिए, 4 इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत है, यानी कि इसका वैलेंस सेल कब कंप्लीट होगा, जब इसके पास 4 इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे। अब यहाँ पर क्या होगा कि ऑक्सीजन के 2 एटम्स आएंगे, एक राइट साइड पर और एक लेफ़्ट साइड पे। राइट साइड पे ऑक्सीजन का एक एटम आएगा तो वो जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे ऑक्सीजन के वो covalent bond बना लेंगे कार्बन के 2 इलेक्ट्रॉन्स के साथ। यहाँ पर क्या बनेगा, डबल covalent bond बन जाएगा। इसी तरह लेफ़्ट साइड पे भी क्या होगा, ऑक्सीजन का एक एटम आएगा और अपने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को इस्तेमाल करते हुए कार्बन के अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के साथ डबल covalent bond बना लेगा। यहाँ पर क्या हो रहा है कि ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर रहे हैं कार्बन के साथ और क्या बन रहा है, Double covalent bond. अब हम इसको किस तरह रिप्रेजेंट करेंगे? हम लिखेंगे कार्बन डबल बॉन्ड बना रहा है ऑक्सीजन के साथ, राइट साइड पर भी और लेफ़्ट साइड पर भी। यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक ऑक्सीजन ने डबल covalent bond बनाया कार्बन के साथ राइट साइड पे और एक ऑक्सीजन ने डबल covalent bond बनाया है कार्बन के साथ लेफ़्ट साइड पे। दूसरा तरीका क्या है कि हम इसको डॉट एंड क्रॉस तरीके से भी शो कर सकते हैं, यानी कि हम इसके इलेक्ट्रॉन्स को शो करेंगे। कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स को हम शो कर रहे हैं डॉट से। कार्बन के पास 4 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि हम शो कर रहे हैं डॉट से। कार्बन के राइट साइड पर ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के पास क्या है, 2 लोन पेयर हैं जो कि हमने किसे शो करे हैं क्रॉस से, और 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं जो कि बॉन्ड बना रहे हैं कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स के साथ, और ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन्स को हमने किससे शो किया है, क्रॉस से। इसी तरह लेफ़्ट साइड पर भी ऑक्सीजन है, इस ऑक्सीजन के पास 2 लोन पेयर हैं और 2 क्या है, इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड। ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कार्बन के साथ covalent bond बना रहे हैं अपने 2 इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करके। अब यहाँ पर वो क्या रहा है कि दोनों ऑक्सीजन अपने अपने दो दो इलेक्ट्रॉन्स कार्बन के साथ शेयर कर रहे हैं। और हम यहाँ पर देख सकते हैं कि बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, 8। क्यों 8 क्यों है बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स? यहाँ पर हम काउंट कर सकते हैं कि 4 इलेक्ट्रॉन कार्बन के हैं और 2 इलेक्ट्रॉन राइट साइड वाली ऑक्सीजन के हैं और 2 इलेक्ट्रॉन लेफ़्ट साइड वाली ऑक्सीजन के हैं, यानी कि टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर 8। अब हम डिस्कस करते हैं ग्लास टाइप यानी कि triple covalent bond. Triple covalent bond क्या होता है? Bonded atoms share 3 unpaired electrons, यानी कि जितने भी बॉन्डेड एटम्स होंगे अपने अपने 3 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करेंगे तो क्या बनेगा, ट्रिपल covalent bond. और इस ट्रिपल covalent bond को हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं, 3 स्ट्रेट लाइन से। फॉर एग्जांपल नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल, नाइट्रोजन के वैलेंस शेल में कितने होते हैं, 5 इलेक्ट्रॉन्स। यहाँ पर हम रिप्रेजेंट करते हैं नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स को डॉट से। 2 इलेक्ट्रॉन्स पेयर हैं और 3 इलेक्ट्रॉन्स क्या हैं, अनपेयर्ड। इसी तरह दूसरा नाइट्रोजन का एटम है, इसमें क्या है, 2 इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं एक दूसरे से और 3 क्या है, इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड। अब ये जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं ये क्या करेंगे, ये covalent bond बना लेंगे दूसरे नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स के साथ और यहाँ क्या बन जाएगा, नाइट्रोजन अपना नाइट्रोजन नाइट्रोजन के दरमियान ट्रिपल covalent bond बन जाएगा और हमारे पास रिजल्ट में बनेगा नाइट्रोजन मॉलिक्यूल। ये नाइट्रोजन का जो मॉलिक्यूल बना है ये एग्जाम्पल है होमो एटम्स की, क्योंकि दोनों नाइट्रोजन के एटम हैं, दोनों सेम है। अब हम एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं हेट्रो एटम्स की। फॉर एग्जांपल इथाइन या फिर एसिटाइलिन भी कहते हैं इसे। इसका फॉर्मूला क्या होता है, C2H2, यानी कि कार्बन भी 2 है और हाइड्रोजन भी 2 है। यहाँ क्या होगा, यहाँ ट्रिपल covalent bond बनेगा। किस तरह, पहला जो कार्बन है इसके इलेक्ट्रॉन्स को हम रिप्रेजेंट करेंगे डॉट से। यहाँ पर हम क्या दिखाएंगे कि कार्बन के वैलेंस सेल में कितने हैं, 4 इलेक्ट्रॉन्स। और दूसरा कार्बन जो है इसके इलेक्ट्रॉन्स को हम रिप्रेजेंट करेंगे क्रॉस से, और यहाँ पर क्या दिखाएंगे कि कार्बन के वैलेंस सेल में है 4 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये कार्बन कार्बन के दरमियान क्या बन रहे हैं, ट्रिपल covalent bond, और जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स बचे हैं कार्बन के वो क्या बना रहे हैं, एक सिंगल covalent bond बना रहे हैं हाइड्रोजन के साथ, राइट साइड पर भी और लेफ़्ट साइड पर भी। यहाँ पर क्या बन रहा है कि कार्बन हाइड्रोजन के साथ एक बॉन्ड बना रहा है राइट साइड पर और कार्बन हाइड्रोजन के साथ एक बॉन्ड बना रहा है लेफ़्ट साइड पर। अब हम इसको किस तरह रिप्रेजेंट करेंगे कि कार्बन ट्रिपल बॉन्ड यानी कि ट्रिपल स्ट्रेट लाइंस, फिर कार्बन, और फिर हम क्या देखेंगे कि वहाँ पर क्या बन रहा है, सिंगल covalent bond. तो हम यहाँ क्या लगाएंगे, एक सिंगल स्ट्रेट लाइन और फिर हाइड्रोजन लगा देंगे राइट साइड पर भी, और लेफ़्ट साइड पर भी क्या लगाएंगे, सिंगल स्ट्रेट लाइन और फिर हाइड्रोजन लगा देंगे। अब हम यहाँ रिप्रेजेंट करेंगे कि क्या है, जहाँ पर 3 स्ट्रेट लाइन है ये क्या है, ट्रिपल covalent bond, और यहाँ पर सिंगल लाइन है वो है क्या, सिंगल covalent bond. कितने कोवेलेंट बॉन्ड्स बने हैं, 3 covalent bond बने हैं हमारे कार्बन कार्बन के दरमियान, और एक covalent bond बना है कार्बन हाइड्रोजन के दरमियान, और दूसरा भी क्या बना है कार्बन हाइड्रोजन के दरमियान। यानी कि covalent bond कितने हैं टोटल, 5। 3 covalent bond है कार्बन कार्बन के दरमियान और 2 covalent bond कहाँ है, कार्बन हाइड्रोजन के दरमियान। तो टोटल कितने हुए, 5। टोटल कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं हमारे पास 5। और टोटल बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं हम, वो जो डॉट एंड क्रॉस का हमारे पास है स्ट्रक्चर, वहाँ से हम देख सकते हैं कि बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं। कार्बन कार्बन के दरमियान जो ट्रिपल बॉन्ड बन रहा है इसमें है 6 इलेक्ट्रॉन्स, then carbon hydrogen के दरमियान जो बॉन्ड बन रहा है वहाँ है 2 इलेक्ट्रॉन्स, और राइट साइड पर भी 2 इलेक्ट्रॉन्स और लेफ्ट साइड पर भी 2 इलेक्ट्रॉन्स। तो टोटल बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास आ जाएंगे कितने, 10। This was all about covalent bond. Drop a comment if you have any confusion regarding this lecture and don't forget to subscribe my channel. Thank you.